Hello Dosto, मेरा नाम है चेतन और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Chetan Narrates पर। और जैसा कि मैंने कहा था, मैं The Abandoned Prince के एपिसोड नंबर 107 को लेकर आ चुका हूँ। तो चलो जल्दी से नरेशन को शुरू करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि नॉर्थ में ऑर्थोडॉक्स सेट का मुरिम अलायंस, वेस्ट में अनऑर्थोडॉक्स सेट का फेडरेशन और साउथ में डिमोनिक कल्ट। मुरिम कई सौ सालों से इन तीन ग्रेट फोर्सेस में ही बटा हुआ है और इनके बॉर्डर एरियाज में हमेशा ब्लडी बैटल चलता रहता है। पर इन बैटल फील्ड्स के बीच में भी एक शांत जगह है, एक अकेला न्यूट्रल प्लेस जिस पर किसी का भी कब्जा नहीं है। पर इसके चारों तरफ हमेशा ही तीन फोर्सेस के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है और ये जगह है मोजिंग सिटी। पर इसका मतलब यह नहीं कि मोजिंग सिटी पीसफुल है, ये बस ऐसा है कि कोई भी अपना पहला चाल चलना नहीं चाहता ताकि गलती से भी उसका बैलेंस बिगड़ ना जाए। इसके बाद हम चियोन और उसका टीम को मोजिंग सिटी में देखते हैं, जो कि यहाँ पर आ चुके थे ड्रैगन टाइगर स्ट्रॉन्गहोल्ड की जानकारी लेने। ह्योबोंग एक आदमी को देखकर कहता है कि वो आदमी शायद अनऑर्थोडॉक्स सेट का कोई मेंबर होगा, उसके चेहरे के निशानों को तो देखो। तो बाइक कहता है कि चुप रहो और किसी का अटेंशन अपने ऊपर मत खींचो। बाइक मन में कह रहा होता है कि ये सच में बहुत ही ज्यादा बात करता है, क्या मुझे खुश होना चाहिए कि यहाँ पर मून नहीं है, नहीं तो दोनों मिलकर मेरा सर पका चुके होते। ह्योबोंग फिर बाइक को कान में कहने लगता है कि बाय the way moon, सांगवा और ग्रैंडमा गेम हुबेई सेफली पहुंच गए होंगे ना, पर जबकि एल्डोरियन उनके साथ है, मुझे नहीं लगता है कि हमें उनकी चिंता करनी चाहिए। डानवा फिर कहता है कि लॉर्ड हमें बस वहां पर जाना है। चियोन कहता है कि क्या उस एले में से जाना पड़ेगा, और उस एले में एंटर करते ही खूबसूरत लड़कियां उन्हें बुलाने लगती है और तुम समझ पा रहे होगे कि आखिर वो लड़कियां कौन है और वो क्यों बुला रही है। और ये देखकर तो ह्योबोंग बाइक के कान में कहने लगता है कि तुमने वो देखा, उन लोगों ने तो अपने ब्रेस्ट को बस थोड़ा सा ही कवर किया है। बाइक कहता है कि ह्योबोंग प्लीज चुप रहो, और वो आगे जाने लगता है। ह्योबोंग कहने लगता है कि अगर यहाँ पर मून या फिर गोवांग होते तो वो ज़रूर मेरी बातें सुनते। उसके बाद वो सभी लोकेशन पर पहुंच जाते हैं और यह जगह टावर पेविलियन। एंटर करने के बाद चियोन सोच रहा था कि यहाँ पर तो चारों तरफ बस वेश्या ही भरी हुई है, तो क्या सच में यहाँ पर कोई इन्फॉर्मेंट भी होगा? मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ पर देखूँ। मैं जहाँ पर भी देख रहा हूँ मुझे बस वेश्या ही दिखाई दे रही है और ये तो एले में जितनी थी उससे भी बहुत ज़्यादा है। तभी दो लड़कियां आकर बाइक और उसका हाथ पकड़ती है, जिससे कि ह्योबोंग तो पूरा पत्थर का बन गया था। डानहुआ फिर कहता है कि मुझे एक टेबल चाहिए जिसमें कि तीन ग्लास हो, और एक लड़की उन्हें लेकर थर्ड फ्लोर में जाती है। चियोन सोच रहा था कि ये तो फर्स्ट एंड सेकंड फ्लोर से पूरा ही अलग है, यहाँ पर बस मुरिम के मार्शल आर्ट्स ही भरे हुए हैं। वेटर कहता है कि जब भी आपको ऑर्डर देना हो तो मुझे बुला लेना।
डानवा और चियोन फिर टेलीपैथी की मदद से बातें करना शुरू करते हैं। डानवा कहता है कि लॉर्ड, यह है डार्क क्लान जो कि मोजिंग सिटी में इंफॉर्मेशन सेल करती है। ये ऑर्थोडॉक्स के बेगर सेक्ट और अनऑर्थोडॉक्स के लोअर सेक्ट जैसा है। और जबकि ये जगह न्यूट्रल प्लेस है, बस हम ही नहीं, ऑर्थोडॉक्स सेक्ट भी अपने ब्रांच या फिर इंफॉर्मेशन ग्रुप यहाँ पर भेज नहीं सकती है। और ये जगह इस बिजनेस को बहुत ही अच्छे से करती है और वो भी पूरी फैक्ट बेस्ड। और ये तीन कप रिप्रेजेंट करती है इंफॉर्मेशन के लेवल को। रेड कप का मतलब है लो लेवल, ब्लू का मतलब है मीडियम एंड व्हाइट का मतलब है हाई। चियोन पूछता है कि तो हम लोगों को किस लेवल की इंफॉर्मेशन चाहिए, तो डानवा कहता है कि मुझे लगता है हमें मीडियम लेवल की इंफॉर्मेशन चाहिए। और फिर डानवा वेटर को बुलाकर पूरी बातें बताता है। वेटर कहता है कि प्लीज़ थोड़ा रुकिए। और फिर कुछ देर बाद वेटर आकर कहता है कि कस्टमर्स क्या आप लोग ऊपर चलेंगे, हमारे लीडर आपसे पर्सनली बात करना चाहते हैं। डानवा ये बात सुनकर शौक होता है और चियोन को टेलीपैथी की मदद से कहता है कि मुझे जितना पता है टॉप फ्लोर में बस उन्हीं को ही बुलाया जाता है जो कि हाई लेवल की इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट करते हैं। मुझे लगता है कि कुछ गड़बड़ हुई है। चियोन कहता है कि जबकि हम लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चलो चलते हैं। चियोन मन में सोच रहा होता है कि मेरी की सेंसेस बता रही है कि वो आदमी डेंजरस नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। वेटर फिर उन लोगों को लेकर लीडर के पास जाता है। लीडर कहता है कि आप लोगों से मिलकर बहुत ही खुशी हुई, जबकि आप लोग मेरे गेस्ट हैं। मैंने ही उसे कहा था आप लोगों को यहाँ पर लाने के लिए। मैं हूँ टावर पेविलियन का लीडर और मेरा नाम है मैनहू। डानहुआ कहता है कि हम लोगों ने कभी सोचा ही नहीं था कि टावर पेविलियन के लीडर से भी मिल पाएंगे। आपसे मिलकर हम लोगों को बहुत ही खुशी हुई है, पर आपने हम लोगों को यहाँ पर क्यों बुलाया? मैंने तो बस मीडियम लेवल की इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट करी थी। मैनहो कहता है कि माफ़ करना, पर वह रिक्वेस्ट हाई लेवल की थी। पर नहीं, मुझे कहना चाहिए कि ये बहुत ही अस्पष्ट है। डानहुआ कहता है कि आखिर आप कहना क्या चाहते हैं? मैनो कहता है कि बस कुछ ही ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हमें as a information group support करती है और ये उन्हीं में से ही एक का टोकन है। क्या तुम इसे देखकर पहचान नहीं पा रहे? ह्योबोंग कहता है ये तो 18 बैंडिट स्ट्रॉन्ग होल्ड्स है। मैनो कहता है वाह, इस यंग वॉरियर की आंखें तो बहुत ही शार्प हैं, पर इसका मतलब यह नहीं कि हम लोग इन्फॉर्मेशन को सेल नहीं करेंगे, तो तुम्हें दुखी होने की कोई भी ज़रूरत नहीं। अगर तुम लोग मुझे प्रॉमिस करते हो कि तुम्हारा कोई भी गलत मोटिव नहीं है ड्रैगन टाइगर स्ट्रॉन्ग होल्ड के लोकेशन को ढूंढने का और तुम लोग हमें इन्फॉर्मेशन देने के लिए पेमेंट करते हो, तो मैं तुम्हें ज़रूर उनके बारे में बताऊंगा। ह्योबोंग फिर सेंस करके कहता है कि हम लोग यहाँ पर पूरे घिर चुके हैं, यहाँ पर अभी लगभग तीस से भी ज़्यादा लोग हैं। मैनो फिर कहता है कि मैंने सुना है कि तुम लोग रिसेंटली 100,000 ग्रेट माउंटेन से वापस आए हो, क्या मैंने सही कहा डिमोनिक कल्ट के नॉर्दर्न ब्रांच के लीडर सर डानहुआ? पर मैं इस यंग लड़के की आइडेंटिटी जानने के लिए बहुत ही उत्सुक हूँ और जबकि तुम लोग इसे बहुत ही सम्मान से एड्रेस कर रहे हो, ऐसा लगता है कि ये डानहुआ का ही किस लेवल का होगा। पर इसे बाइक और ह्योबोंग को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। तो मैनहो कहता है कि क्या तुम लोगों को जानकारी नहीं चाहिए, मैं तुम्हें बस उसके प्राइस बता रहा हूँ।
मैनो फिर सोचने लगता है कि लड़का ज़रूर डिमोनिक कल्ट में किसी हाई पोजीशन पर होगा, तो ऑफकोर्स उनके पास कोई भी चॉइस नहीं होगी उसके जानकारी देने के अलावा, और उनका कोई ज़रूरी रीज़न भी होगा जिसके वजह से वो ड्रैगन टाइगर स्ट्रॉन्ग होल्ड को ढूंढ रहे हैं। इसका मतलब हमारे पास एक और इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। चियोन तभी कहता है कि अगर तुम इस जगह के लीडर हो तो तुम्हें ज़रूर पता होगा, और वो अपने की का यूज़ करके एक आदमी का गला दबाने लगता है जो कि वहीं पर पीछे खड़ा था। मैनहो कहता है कि आखिर इस सब का मतलब क्या है, तो चियोन कहता है कि मैं एक सबॉर्डिनेट के साथ बात करना नहीं चाहता। वो आदमी कहता है कि आखिर आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो चियोन कहता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस हूँ कि आखिर टावर पेविलियन का लीडर एक एस्कॉर्ट बनने का नाटक क्यों कर रहा है। और ये एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाती है।